नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Bazar ke pandit में। मैं हूं PrabhashMishra, आज आ गया मैं फिर से एक नया वीडियो लेके। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने कम्युनिटी में हम लोगों ने पोल किया था, तो आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पोलिंग करी थी कि State Bank of India का सर एक डिटेल्ड वीडियो लाइए, तो वो लेके हम लोग आ गए हैं। यहाँ पे दो तीन चार चीज़ों पे मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा आप लोगों को। If you are invested in that particular stock तो it is very important for you. इसके अलावा चैनल पे पहली बार आए तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करेंगे तो हमारी टीम को इंकरेजमेंट मिलेगा। तो देखिएगा, सबसे पहले बात करना चाहता हूं कि कई सारे स्टॉक जितने भी बैंकिंग सेक्टर की बात करेंगे तो बैंकिंग सेक्टर की स्टॉक हो, एक्सिस बैंक हो, इंडसइंड बैंक हो, एचडीएफसी बैंक हो, State Bank of India, इसमें गिरावट क्यों देखने को मिल रही है? आपको पता है बैक टू बैक देखिएगा लॉकडाउन बढ़ा एंड इकोनॉमिक स्लो डाउन है, बैंक्स के एनपीए बढ़ रहे हैं, प्रोविजंस बढ़ रहे हैं, प्रॉफिट कम हो रहे हैं, बहुत सारे बैंक लॉस में हैं। तो देखिएगा ये सारा इंपैक्ट आपको STOCK MARKET में इनके पर्टिकुलर प्राइस में, मार्केट के वैल्यूएशन में भी देखने को मिलेगा, क्योंकि पूरी तरीके से बिजनेस क्या है, डिस्टर्ब्ड हो रहा है। तो आपको देखिएगा, अगर आप कोई भी बैंकिंग का सेक्टर का स्टॉक ले रहे हैं तो आपको ये समझना चाहिए कि आपको long term point of view जरूर रखना चाहिए। तो ये चीजें आपको बिल्कुल याद रखनी है। अब बात करेंगे State Bank of India क्यों गिर रहा है। तो देखिएगा State Bank of India देखिएगा एक largest biggest lender of the India है। तो देखिएगा biggest lender of the India है, तो जितनी भी दिक्कतें आती हैं सारा सोल्यूशन कौन किसके पास जाता है, State Bank of India के पास। तो इसके ऊपर प्रेशर बहुत रहता है, और जब प्रेशर बहुत रहेगा तभी स्टॉक में दिक्कत भी आती है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है, जैसे येस बैंक की दिक्कत हो या फिर इनके भी एनपीएस बढ़ रहे हैं, कई सारी ऐसी चीजें हैं, तो इसलिए भी स्टॉक में काफी प्रेशर आ रहा है। अब, अब जो मेन बात करेंगे कि स्टॉक कहां पर रुक सकता है, कहां पर सपोर्ट लेवल आ रहा है, क्या बाइंग आ रही है कि नहीं आ रही है, तो एक एक करके जानेंगे। तो देखिएगा लास्ट सेशन में देखिएगा 166 जिसका बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, वहां पे स्टॉक ने क्या कर दिया है, वहीं पे स्टॉक सस्टेन कर रहा है, आसपास सस्टेन कर रहा है। स्टॉक ने हाई करा था 173.80 का, और काफी लोगों ने, अगर आप मैं दिखाऊंगा आप लोगों को, काफी लोगों ने यहाँ पे डिलीवरीज भी उठाई हैं। तो देखिएगा सबसे पहले बात करेंगे, थोड़ा पीछे चलते हैं, जब स्टॉक अभी जल्दी में 178 पे क्लोजिंग दी थी 4 मई को, 4 मई को जब इसने अपना जो मेन, अ, सपोर्ट था, जो अब इसका रेजिस्टेंस बन गया है 180 का, ये सपोर्ट लेवल इसने क्या कर दिया था, तोड़ दिया था, जो कि बहुत दिनों से इस स्टॉक ने ही तोड़ा था। तो जैसे स्टॉक ने तोड़ा तो क्या हुआ, एक अच्छी डिलीवरेबल क्वांटिटी देखने को मिली थी। उसके बाद स्टॉक ने जब दूसरा लेवल तोड़ा, देखिएगा 170 का, यानी 178 का भी लेवल तोड़ दिया, तो देखिएगा फिर अगले दिन 5 मई को अच्छी डिलीवरेबल क्वांटिटी दिख रही है। यानी कि आपको पता होगा कि ये स्टॉक जैसे जैसे नीचे जा रहा है तो डिप्स पे लोग इसको बाय कर रहे हैं।
अब स्टॉक में क्या होता है, जैसे ही स्टॉक ने आप देखिएगा 166 लेवल के आसपास आया तो भी एक अच्छी हेल्दी डिलीवरेबल क्वांटिटी देखने को मिल रही है। बट क्या ये सपोर्ट लेवल बरकरार रहेगा? देखिएगा बैंक तो प्रेशर में रहेंगे, इकोनॉमिक स्लो डाउन भी रहेगा, आने वाले क्वार्टर्स भी कुछ अच्छे हो सकता है नहीं आए। तो उस समय सबसे इंपॉर्टेंट आता है कि आप इसको देख किस तरीके से रहे। इस स्टॉक को अगर आपको देखना है तो आपको इसको long term point of view बनाना पड़ेगा। स्टॉक देखिएगा कई सारी बातें हैं, अगर आप बात करेंगे सबसे पहले तो डे के वॉल्यूम अगर देखेंगे तो आपको पता है 28% आ रहा है। वीकली वॉल्यूम देखिएगा 30% की डिलीवरी में बहुत अच्छी मानता हूं। डिलीवरी अगर वीकली आप देखेंगे चार्ट पे तो 30% की डिलीवरेबल क्वांटिटी देखने को मिल रही है। मंथली 20 के ऊपर है, यानी 25 के आसपास है, it is also very good. और सिक्स मंथ की भी देखेंगे तो यानी कि क्या था, एक हेल्दी डिलीवरी इसमें देखने को मिल रही है। ऐसा नहीं कि स्टॉक में वॉल्यूम्स नहीं है, वॉल्यूम्स हैं, डिप्स पे बाय करा जाता है, बट लोगों का point of view long term हो सकता है, कुछ लोगों का शॉर्ट टर्म हो सकता है, इसमें डिफर कर जाता है। सेकंड चीज मैं बात करूंगा जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो देखिए आप शेयर होल्डिंग पैटर्न की। तो देखिएगा म्यूचुअल फंड ने अगर आप देखेंगे इसी क्वार्टर में अपनी होल्डिंग्स को कम नहीं करा है, बिल्कुल सिक्स क्वार्टर में back to back back to back वही म्यूचुअल फंड की होल्डिंग बनी हुई है। तो देखिएगा दूसरी बात, डीआईएच ने भी एक अच्छा अमाउंट यहाँ पे लगा रखा है 25% का, एफआईएच ने भी एक 9 से 9.5% का अमाउंट लगा रखा है। तो मैं यही बताता हूं कि स्टॉक इतना नहीं, आपको पता है पीएसयू सेक्टर का सबसे बड़ा स्टॉक है, इस तरीके से दिए इंडियन इकोनॉमी का ही सबसे बड़ा स्टॉक है, सबसे बड़ा बैंक है। आपको पता है कि जो रिलायबिलिटी है, जो विश्वास है प्राइवेट बैंक से जो जा रहा है, तो वो आपको पता है कहीं ना कहीं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को, कहीं ना कहीं जो जितने भी पीएसयू बैंक हो वो उसमें एक सपोर्ट दिखेगा आपको। देखिएगा लोग अगर सरकारी बैंकों पे सबसे ज़्यादा विश्वास करते हैं, ये कोई डिनाई नहीं कर सकता, तो उसमें सबसे बड़ा सरकारी बैंक तो वो तो इतने अगर लेवल पे मिल रहा है तो आप इसमें अगर long term point of view रखेंगे तो it is very very good. अब बात कर सकते हैं किस लेवल तक गिर सकता है, तो देखिएगा इस समय चार्ट्स पे देखेंगे तो स्टॉक क्या है, बेयरिश है, कोई डाउट नहीं, चूंकि आपको पता है बैक टू बैक जल्दी जल्दी में बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स ने तोड़ दिए हैं। अब बात करेंगे लेवल्स की, तो देखिएगा किस लेवल तक स्टॉक जा सकता है ये समझेंगे, किस सपोर्ट लेवल के तोड़ने। देखिएगा अगर आपको पता है कि 166 का लेवल टूटेगा, अगर ब्रेकआउट हुआ तो ये नेक्स्ट सपोर्ट देखने को मिलेगा स्टॉक में आपको। और उसके बाद अगर ये लेवल टूटता है तो 161 का, और ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है स्टॉक का, ये 156 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है जो आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपने अभी तो स्टॉक को नहीं लिया है तो यू कैन वेट. एंड अगर आपने ले लिया, अगर मान लीजिए बियरिश मूवमेंट बनते हैं आने वाले दिनों में, अगर बियरिश मूवमेंट बनते हैं तो ये लेवल्स आपको याद रखने हैं। और अगर यहां से स्टॉक क्या कर देता है, फिर से बाउंस बैक करता है, यानी कि क्या कहता है 166 के लेवल से फिर से बाउंस बैक करता है, तो सबसे पहला रेजिस्टेंस ये बन रहा है जो लास्ट फ्राइडे ही स्टॉक ने इसको टक से छू के नीचे चला गया था, और ये ब्रेकआउट करके अगर क्लोजिंग देता है तो देन रेजिस्टेंस बनेगा 176 का, और ये सबसे इंपॉर्टेंट है जो इसका पहले बहुत बड़ा सपोर्ट था। तो ये आपको देखिएगा यहां पे आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी और यहां पे हो सकता है आपको बाइंग आते हुए दिखे। तो ये लेवल्स याद रखेंगे तो आपकी थोड़ी पिक्चर क्लियर रहेगी। और तब तक के लिए अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.